जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Ashish Nehra की चर्चा एक बार फिर से दोबारा तब शुरू हो गई जब उन्होंने गुजरात टाइटंस को उनके मेडन अपने डेब्यू सीजन में ही आईपीएल का खिताब जितवा दिया और ऐसा करने वाले वो पहले भारतीय कोच भी बन गए। मतलब इसके पहले एक भी ऐसा भारतीय कोच नहीं हुआ था जिसने कि अपनी टीम को आईपीएल का खिताब जिताया हो। अब Ashish Nehra जो कि अपने फनी अंदाज के लिए जाने जाते हैं और क्रिकेटिंग फील्ड के ऊपर उन्होंने जिस प्रकार का प्रदर्शन किया वो काबिल तारीफ रहा था। लंबे समय तक उन्होंने क्रिकेट खेलने के लिए बाकी प्रारूपों को छोड़कर टी ट्वेंटी के ऊपर भी ध्यान दिया और काफ़ी लंबे समय तक उन्होंने क्रिकेट भी खेला। बाद में अब वो कमेंट्री में भी जुड़ गए हैं और साथ ही साथ आईपीएल की टीम की कोचिंग भी कर रहे हैं, जहां पर उन्होंने एक बार फिर से सफलता के झंडे गाड़ दिए हैं। अब हार्दिक पांड्या और Ashish Nehra की जोड़ी ने मिलकर जो धमाल मचाया है वो वाकई में बताता है कि किस तरीके से आप चीज़ों को बेसिक और आसान रख के अपनी टीम को जीत दिला सकते हैं। वहीं हार्दिक पांड्या का सीधे तौर पर कहना है कि उनकी पहचान टीम इंडिया से ही है, इसलिए वो पूरा दमखम लगा देंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने को लेकर। Ashish Nehra IPL की ट्रॉफी जीतने वाले पहले भारतीय कोच बन गए हैं। उन्होंने बिना किसी Laptop, फ़ोन या फिर फैंसी डेटा के ये करके दिखाया है। Ashish Nehra के बारे में बताया जाता है कि वो आधुनिक तकनीकों का इस्तेमाल नहीं करते और यहाँ तक कि वो सोशल मीडिया पर भी सक्रिय नहीं है। गुजरात टाइटंस के लिए खिलाड़ियों की नीलामी से लेकर टीम के विजेता बनाने तक उनका प्रदर्शन काफ़ी शानदार रहा। कप्तान हार्दिक पांड्या और अन्य खिलाड़ियों के साथ उनकी बॉन्डिंग भी मस्त रही। आईपीएल के पंद्रह सालों के इतिहास में Ashish Nehra से पहले किसी भी ट्रॉफी विजेता टीम का कोच भारतीय नहीं रहा, सभी के सभी विदेशी रहे। Ashish Nehra ने कर दिखाया और खुद को एक सफल मेंटोर के रूप में स्थापित किया है। यहाँ तक कि टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या ने भी इस जीत का लगभग पूरा श्रेय उन्हें को ही दिया। पहली बार आईपीएल में आई गुजरात टाइटंस की जीत पर पांड्या ने कहा कि आने वाली नस्लें इस जीत को याद रखेंगी और इस पर बात करेंगी। पूर्व भारतीय तेज गेंदबाज Ashish Nehra को अक्सर कागज कलम के साथ मैचों में दिखाया जाता था। वो मोबाइल, Laptop या फिर आईपैड पर नहीं बल्कि कागज पर कलम से चीज़ें नोट करते रहते थे और रणनीति बनाते थे। जहां प्रत्येक टीम में मैनेजमेंट को गैजेट्स के साथ देखा जाता है, वहीं Ashish Nehra ने बता दिया कि पेन पेपर का इस्तेमाल करके भी टूर्नामेंट जीते जा सकते हैं। उन्हें कभी गुस्से में नहीं देखा गया, वो डगआउट में रिलैक्स ही नजर आते थे। स्पिनर अमित मिश्रा ने भी उनकी तारीफ करी। इसके अलावा सोशल मीडिया पर फैंस भी उनकी तारीफों के पुल बांध रहे हैं। Ashish Nehra के बारे में साथी खिलाड़ी कहते हैं कि वो कभी दबाव में नहीं आते और हमेशा हंसी मजाक करते रहते हैं। भारत को वर्ल्ड कप जिताने वाली गैरी कर्स्टन भी गुजरात टाइटंस से जुड़े हुए थे, लेकिन हेड कोच के रूप में टीम प्रबंधन ने Ashish Nehra पर ही भरोसा जताया। आमिर खान ने भी आईपीएल फाइनल के बाद एक कार्यक्रम में उन्हें गुजरात की जीत का मुख्य आर्किटेक्ट बताया था। जाहिर सी बात है, इससे पहले रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु सहित कुछ अन्य टीमों ने Ashish Nehra को अपना हेड कोच नहीं बनाया था। एक नई टीम ने उन पर भरोसा जताया। आरसीबी ने उन्हें हटा दिया था तो उन्होंने शर्त रखी थी कि वो बतौर मुख्य कोच ही किसी टीम से जुड़ेंगे। आरसीबी ने 2018 में उन्हें गेंदबाजी कोच बनाया था। नीलामी के बाद लोगों ने Ashish Nehra की आलोचना करते हुए कहा था कि राष्ट्रीय टीमों से बाहर हो चुके खिलाड़ियों पर उन्होंने भरोसा जताया है और ऐसे युवा खिलाड़ी लिए जो कि प्रभावी नहीं है। अब उन अटकलों पर भी विराम लग गया है। Ashish Nehra को इलेक्ट्रॉनिक गैजेट चलाने नहीं आते, ये बात उन्होंने खुद स्वीकार की थी। पत्नी के बहुत कहने पर उन्होंने एक SmartPhone भी खरीद लिया। वो मैच के दौरान अक्सर नारियल पानी पीते हुए नजर आते थे और खिलाड़ियों को सलाह देते हुए देखे जा सकते थे। चार बार न्यूजीलैंड के स्टीफन फ्लेमिंग, तीन बार श्रीलंका के कोच महेला जयवर्धने और दो बार ऑस्ट्रेलिया के ट्रेवर बेलिस टूर्नामेंट जीत चुके हैं। Tom Moody, Ricky Ponting, John Wright, Darren Lehmann और शेन वॉर्न एक एक बार बतौर कोच चैंपियन बने।
अब Ashish Nehra भी इस सूची में शामिल हो गए हैं, जो कि पहले भारतीय के रूप में जुड़े हैं। और ये एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए भी काफ़ी है कि किस तरीके से आजकल बहुत जो शूशा वाला ज़माना है कि भाई फैंसी गैजेट्स नहीं होंगे तो फिर आप डेटा का एनालिसिस कैसे अच्छे से कर पाओगे, उस चीज़ को भी धता बताता है। गुजरात टाइटंस की इस जीत के ऊपर कई सारे सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि भाई एक गुजराती कैसे इस टीम को जिता कर लेके चला गया, वो भी तब जबकि बीसीसीआई के अध्यक्ष पद के ऊपर भी मतलब गुजराती ही विराजमान है। खैर, ये सब तो अटकलें हैं जो कि किसी ना किसी मैच या टूर्नामेंट के आसपास चलती ही रहती हैं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।